वेज बियानी के लिए बेज बियानी के लिए प्याज फ्राइब कर लेंगे तो कुकर गरम हो चुकी है इसमें हम प्याज फ्राइब कर लेंगे अब प्याज फ्राइब कर लेंगे अब इसी ओईल में हम सब सब्सक्राइब कर लेंगे आलू राजर बीम्स और आलू जो मैंने लिया था वो एक आलू लिया था बीम्स मैंने दस बीम्स ली है और आधा सिमला मिर्च मैं एड करूंगी और कोबी के कुछ कली जो मैंने एड किये हैं और इससे पहले हम फ्राइब कर लेंगे और सब्सक्राइब कर लेंगे और इसी ओईल में हम पनीर के कुछ क्यूब्स जो की प्राइब कर लेंगे और इसी ओईल में हम आधा सिमला मिर्च और मटर कुछ बढ़ाने प्राइब कर लेंगे तो आप दूसरे कंटेनर में भी इसे प्राइब कर सकते हैं बट मैंने कूकर में ही प्राइब कर लिया है और लेट करेंगे टूटी स्पून के लगबग खड़े मसाले फ्राइब हो चुके हैं अच्छे तरीके से तो अब हम इसमें एड़ कर देंगे एक प्याज जो कि मैंने बहुती पाड़ी कट कर लिया है और इसे फ्राइब करेंगे और प्याज लिका फ्राइब हो चुका है अब हम इसमें मसाले यहां एक टी स्पून के खंदी के पाड़नीए half tea स्पून और इसमें जीरा पाड़ की करेंगे जीरा और भूलकी का पॉडर है यह हाप टी स्पून लाल मिर्च हाप टी स्पून और इसे अच्छे तरीके से फ्राइ कर लेंगे मैं अब कोई भी कंपनी का यूज कर सकते हैं तो मैं इसे फूर टी स्पून यूज करेंगे एक पिंच के करिए अच्छे से अब इसमें दही जो है वो एड़ करेंगे तो दही कभी भी गरम में आड़ नहीं करिए नहीं तो आपका दही जो हो पुरा फट सकता है तो इस टाइम पे मैं गयास को आफ कर दूंगी और फूकर को ठंडा होने और हमने दही यूज किया है जो कि इस चम्मत से 2 ट ईस समय पे तोर सभी समय पे सब्सब्स त्रूंः त्रूंट कर देगे मिक्स मिक्स हो चुका है अब हम इसी و दте ने मिक्स कर लेंगे और यह जोढ़ित अब देख रहे होगे मसाले अब यखे तलिसे कि अब मैं गैस जो है वह आणकर लोगे तो हलका सॉल्ट भी आड्ट करेंगे अब ही अगर्द ये स्वाद अनुसार् शार्त करते वक्ते वग्त शब्जी में स्वाइच उल्ट प्राइट करेंगे ये लिए ग्वाइच देपा मतिडारिस और इसवाण यहां सब्सक्राइब करें इसे फुलने के लिए पानी में नहीं रखना है इसमें भी सौल्ड हम स्वाध अनुसार एड़ कर देंगे और इसे भी अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे देखें इस तरीके से मिक्स कर लीजे जिससे की चावल में अच्छे तरीके से नमक जो है वो मिक्स हो जाए अब हम इसमें चावल जो है और इस टाइम पहें हम गयास का फ्लैम एकदम कम रखेंगे और सबसे पहले हम इसमें भूना हुआ प्याज इस तरीके से चारो तरफ फैला लेंगे और फिर धनिया की लेपस इस तरीके से चारो तरफ फैला लेजे उसके बाद हम इसमें बिरियानी मसाला जो है वो हाप टीश्पून के करीब चारो तरफ फैला लेंगे चावल आप चारो तरफ फैला लेजे चावल हमने फैला अब बच्चे विवे प्याज, चावत्रा फैला लेजे और धनिया का लेपस, और बिर्यानी मसाला हाग ती स्पून, और आप चाहें तो इस समय पे ही आप इसमें केवरा वॉटर और केशर दूद भी डाल सकते हैं, और नहीं तो नहीं भी डाल सकते हैं, इस कटूरी से एक कटूरी जो वॉटर है वह चारो तरप से डालिए बीच मेनी, चारो तरफ से डालते इन वे आपको एक कटूरी वाटर एट करना है और थोड़ा सा वाटर कम अड़ करना है, तो देखें, हाप मैंने और एड किया है, वाटर हमने एड कर दिया है, कूकर का ढखकल लगा के हम तो देखें आपलों एक सीटी लग चुकी है और मैं इसका फ्लेम कर दूंगी दूसरी सीटी नहीं आने दे और दो से तीन मिनट टक हम इसे पका लेंगे और और आप कर देंगे गया और ठेडा हो चुका है कितना अच्छा खिला खिला बनाएं केक दाना और एक चावल अलग अलग है तो इस तरह से आप एक बार ये बिर्यानी जरूर ट्राइब कीजिए भेज बिर्यानी बहुत ही यम्मी लगेगी और बनाने के बार इसे अब मैं बरे बर्तन में रख दोगी नहीं तो क्या होगा कि नीचे का जो है चावल वह ज्यादा ही कुख हो जाए और देखे कितना यम्मी बना है और इस तरह से आपको खाली कर लेना ऐसे चावल भेज बिर्यानी बनकर रडी हो चुका है तो ये रेसिपी एक बर आप जरू ट्राइब कीजिए ये खाने में बहुत ही यम्मी लगती ह कर झाल बैपिया और ये रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कीजिए को आप लोगों को gospels our Love we out और बेल ऐकन को भी जरूर क्लिक किजिए जिसे कि आपको हर एक नोटिफिकेशन मिल पाए और आप मेरा हर एक वीडियो देख पाए तो बाइ फ्रेंड्स